Hello students, welcome to Manzil Bharat classes. और आज मैं आप सबके लिए लाया हूं TRANSPORT & COMMUNICATION पे लेक्चर सीरीज। और आज इस सीरीज का पहला लेक्चर रहेगा। हम TRANSPORT & COMMUNICATION को बहुत ही अच्छे वे में डिस्कस करेंगे, चाहे वो आपके रेलवेज हो, रोडवेज हो, वाटरवेज हो या एयरवेज हो या COMMUNICATION का पार्ट हो, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे इंडिया के पर्सपेक्टिव से और जे एंड के के पर्सपेक्टिव से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना वो भी अलग से डिस्कस करेंगे। I hope आपको चीजें समझ में आ रही है। तो यहां पे हम TRANSPORT & COMMUNICATION को स्टार्ट कर रहे हैं और आज के लेक्चर में हम रेलवेज को डिस्कस करेंगे। रेलवेज को बहुत ही जबरदस्त वे में समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर रेलवेज पे, और इसमें इंडियन रेलवे पूरा समझेंगे कि इंडिया में रेलवे नेटवर्क कैसा है और कश्मीर के पर्सपेक्टिव से, जम्मू एंड कश्मीर के पर्सपेक्टिव से रेलवेज को अलग से समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं रेलवेज। अब रेलवेज के बारे में, जब रेल आई ना इंडिया में तो ब्रिटिश का रूल था, तो तब महात्मा गांधी ने बोला था कि जो रेल आई ना ये कंट्रीब्यूट करेगी आजादी में, क्योंकि रेल आ गई ना, अब अलग-अलग जगह से लोग जुड़ेंगे आपस में, डाइवर्स कल्चर्स के लोग जुड़ेंगे और ये चीज कंट्रीब्यूट करेगी आजादी में। क्योंकि यार सिंपल है ना कि रेल आ गई, अब ट्रैवल करना आसान हो गया, पहले मुश्किल था, मतलब ब्रिटिश टाइम की बात कर रहा हूं। तो इस रेलवे ने कंट्रीब्यूट किया फ्रीडम स्ट्रगल में। ये किसने बोला था? महात्मा गांधी ने बोला था। आपने ये याद रखना है, एमसीक्यू बन सकता है कि ये स्टेटमेंट किसने दी है। अब आगे बढ़ते हैं। आपने याद रखना है कि जो रेलवे नेटवर्क है हमारा इंडिया का, जो रेलवे नेटवर्क है ये एशिया में सबसे बड़ा है, लार्जेस्ट है। कहां पे? एशिया में। याद रखना है, एशिया में इंडियन रेलवे नेटवर्क जो है सबसे बड़ा है। एशिया मतलब एशिया कंटिनेंट में, इंडिया कहां आता है? एशिया कॉन्टिनेंट में आता है। और उसके साथ आपने याद रखना है ये फोर्थ नंबर पे आता है दुनिया में। वर्ल्ड में रेलवे नेटवर्क में आपका इंडिया फोर्थ आता है। पहले नंबर पे कौन आता है? मैं आपको बताऊं, पहले नंबर पे यूएसए आता है। यूएसए का रेलवे नेटवर्क सबसे बड़ा है, आपने याद रखना है। यूएसए के बाद कौन है? तो आप याद रखोगे यूएसए के बाद सेकंड नंबर पे कौन है? चाइना है। चाइना के बाद कौन है? रशिया। रशिया आपका थर्ड नंबर पे, और फोर्थ पे कौन है? इंडिया। तो ये आप याद रखोगे कि रेलवे नेटवर्क वर्ल्ड में इंडिया फोर्थ पोजीशन पे आता है। नंबर वन पे आपका यूएसए आता है, सेकंड पे चाइना एंड थर्ड पे रशिया, याद रखोगे।
अब पहली जो ट्रेन चली थी वो 1851 में चली थी कंस्ट्रक्शन मटेरियल लेके रुड़की। अब ये जो पॉइंट है ना, ये आपने बस पढ़ लो, ऐसे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ याद रख लो कि 1851 में पहली ट्रेन चली थी कंस्ट्रक्शन मटेरियल लेके। इंपॉर्टेंट क्या है वो अब आने वाला है। इंपॉर्टेंट ये है कि पहली जो रेलवे लाइन जो पब्लिक के लिए खोली गई, ध्यान रखना यहां पे, पहली रेलवे लाइन जो पब्लिक के लिए, जो आम लोगों के लिए खोली गई, वो 16 अप्रैल 1853 में खोली गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट एमसीक्यू के पर्सपेक्टिव से, 16 अप्रैल 1853 आपकी पहली रेलवे लाइन को ओपन किया गया लोगों के लिए। और ये जो रेलवे लाइन इस पे रेल ट्रेवल करती थी, कहां से कहां तक ट्रेवल किया था ट्रेन ने? बोरी बंदर स्टेशन से थाने स्टेशन तक। अब ये बोरी बंदर और थाने स्टेशन दोनों मुंबई में है। मुंबई, आज का मुंबई जो हम बोलते हैं, तब बॉम्बे बोलते थे, तो बॉम्बे में है आपका बोरी बंदर और थाने स्टेशन, इन्हीं दो स्टेशन के बीच में ट्रेन चली थी। कब? 16 अप्रैल 1853, इंपॉर्टेंट है। और इसने कितनी डिस्टेंस कवर की थी? 34 किलोमीटर। नीचे आप इमेज देख सकते हो, ये तब की इमेज है। तो पहली रेलवे लाइन जो लोगों के लिए, आम लोगों के लिए ओपन की गई, 16 अप्रैल 1853 को ओपन की गई। और कहां से कहां तक चली थी? बोरी बंदर स्टेशन से थाने स्टेशन तक, जो दोनों के दोनों स्टेशन कहां पे थे या कहां पे है? मुंबई में। तब क्या बोलते थे? बॉम्बे। और डिस्टेंस कितनी कवर की थी? 34 किलोमीटर। और ये क्वेश्चन आता है कि कब पहली रेलवे लाइन ओपन हुई थी और ट्रेन चली थी, तो 16 अप्रैल 1853। कहां से कहां तक चली थी? बोरी बंदर से थाने तक। यह भी क्वेश्चन आता है। आगे बढ़ते हैं। अब याद रखना, ये जो पहली ट्रेन चली थी ना, इसमें तीन लोकोमोटिव स्टीम इंजन्स को यूज किया गया था, तीन स्टीम इंजन्स को यूज किया गया था, जिनका नाम क्या था? साहिब, सिंध और सुल्तान। याद रखना, जो पहली ट्रेन चली इसमें जो स्टीम इंजन्स यूज किए गए, इसका जो इंजन था ना, तो तीन स्टीम इंजन थे, तो जिनका नाम क्या था? साहिब, सिंध और सुल्तान, ये यूज किए गए थे। और इसमें कितने कैरेजेस थे, कितने कंपार्टमेंट्स थे? 13 थे। याद रखना इस चीज को। और 1853 में अगर आपको याद है, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है अच्छे से, गवर्नर कौन था? डलहौजी था। कौन था गवर्नर? डलहौजी। और डलहौजी के टाइम पे ही ट्रेन चली है पहली बार। पहली बार ट्रेन में लोग बैठे 1853 में, जो हमने अभी डिस्कस किया। गवर्नर कौन था? डलहौजी था। इसलिए डलहौजी को क्या बोला जाता है? डलहौजी को फादर ऑफ INDIAN RAILWAYS बोला जाता है। ये हमारे डलहौजी साहब।
लॉर्ड डलहौजी जो गवर्नर जनरल था 1853 में, ब्रिटिश गवर्नर जनरल इंडिया में, तो उसी को क्या बोला जाता है? फादर ऑफ INDIAN RAILWAYS, क्योंकि इसी के टाइम पे रेलवे यहां पे स्टार्ट हुआ। चलते हैं आगे। अब आपने यह भी याद रखना है कि INDIAN RAILWAYS को नेशनलाइज किया गया 1951 में। देखो आजादी के बाद 1951 में INDIAN RAILWAYS को नेशनलाइज किया जाता है। इसका मतलब अब INDIAN RAILWAYS को कंट्रोल कौन करेगा? गवर्नमेंट करेगी, इंडियन गवर्नमेंट। आई होप चीजें समझ में आ रही है। और यहां पे ये पॉइंट याद रखोगे कि सबसे फास्ट ट्रेन, सबसे फास्ट ट्रेन जो इंडिया में मिलती है उसका नाम क्या है? वंदे भारत एक्सप्रेस। देखो पहले एक ही होती थी वंदे भारत एक्सप्रेस, फिर दो बनी, अभी तो बड़ी सारी है। वंदे भारत एक्सप्रेस को ट्रेन 18 भी बोला जाता है और ये सबसे फास्ट ट्रेन है। इसकी स्पीड कितनी है? 180 किलोमीटर पर आवर। आप ये याद रखोगे, वंदे भारत एक्सप्रेस जो है, जिसको ट्रेन 18 भी बोला जाता है, सबसे फास्ट ट्रेन है, 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है। और ये 100% मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट है, आत्मनिर्भर भारत खुद बनाई है हमने। याद रख लेना इन चीजों को, जो जो पॉइंट मैं बता रहा हूं। आगे चलते हैं और ये इमेज देख लेना यहां पे जो ये, ये आपकी वंदे भारत एक्सप्रेस है। चलते हैं आगे। अब नेक्स्ट आपने याद क्या रखना है कि टॉयलेट्स को कब इंट्रोड्यूस किया गया INDIAN RAILWAYS में। वो पहले टॉयलेट्स नहीं होते थे रेल में, आजकल होते हैं ना। आपने सबने ट्रैवल तो किया होगा रेल में, मैक्सिमम ने किया होगा तो देखे होंगे। तो टॉयलेट्स को रेलवे में इंट्रोड्यूस किया गया था 1909 में, याद रख लेना, एमसीक्यू आ सकता है कि कब इंट्रोड्यूस किया गया टॉयलेट्स को, तो आपने याद रखना है 1909 में। और कब कंप्यूटर रिजर्वेशन स्टार्ट हुई रेलवेज की, कि जैसे आप क्या करते हो रिजर्वेशन, आपने बुकिंग करनी है तो कंप्यूटराइज्ड रिजर्वेशन होती है आजकल भी, तो ये कंप्यूटर रिजर्वेशन का सिस्टम ये कब से स्टार्ट हुआ? 1986 से स्टार्ट हुआ। याद रखने दोनों डेट्स, 1909 में टॉयलेट्स एंड 1986 में कंप्यूटराइज्ड रिजर्वेशन, याद रखोगे। आगे यहां पे एक पॉइंट लिखा है Fairy Queen. Fairy Queen, Fairy Queen oldest functional steam engine है। फेरी क्वीन एक ऐसी ट्रेन जो आज भी चलती है और ये पुरानी है, ओल्ड ट्रेन है, लेकिन आज भी चलती है। और दिल्ली से कहां चलती है? अलवार तक, अलवार राजस्थान में। फेरी क्वीन एक ऐसी रेल जो कहां चलती है? दिल्ली से अलवार के बीच में चलती है और ये ओल्डेस्ट फंक्शनल स्टीम इंजन है, याद रखोगे इस चीज को। और यहां पे मैंने इमेज भी लाई है, ये देखो, ये फेरी क्वीन है, ये Fairy Queen oldest functional steam engine है जो कहां चलती है? न्यू दिल्ली से अलवार राजस्थान तक चलती है। चलते हैं आगे।
अब देखो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीजें लिखी हुई है जो आपने याद रखनी है। अब देखो बड़ी सारी INDIAN RAILWAYS और रेलवे स्टेशन कुछ रिकॉग्नाइज्ड है बाय यूनेस्को। यूनेस्को है आपकी United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. अब ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है ना, बड़ी सारी जगह है जो हेरिटेज के पर्सपेक्टिव से, कल्चर के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है ना, उनको रिकॉग्नाइज करती है। उससे क्या होता है ना, उनका प्रोटेक्शन का हिसाब किताब बढ़ जाता है। एक तो पूरी दुनिया में उसको एक रिकॉग्निशन मिल जाती है उस जगह को, और दूसरा कि यहाँ भी प्रोटेक्शन उसको, उस एरिया को, उस जगह को प्रोटेक्ट किया जाता है अगर आप यूनेस्को से क्या हो, रिकॉग्नाइज्ड है वो प्लेस। तो याद रखना ये चीज। तो कुछ रेलवे लाइंस या कुछ रेलवे स्टेशंस भी रिकॉग्नाइज्ड है यूनेस्को से। और आपने याद रखना है यहाँ पे दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे, हमारी दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे यूनेस्को से रिकॉग्नाइज्ड है और ये 1999 में रिकॉग्नाइज हुई थी। और आपने याद रखना है कि ये जो दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे है ये कहां से कहां तक चलती है, तो मैं आपको बताऊं ये सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग तक चलती है। सिलीगुड़ी दार्जिलिंग दोनों आपको कहां पे मिलेंगे, वेस्ट बंगाल में मिलेंगे। कहां पे, वेस्ट बंगाल में मिलेंगे। और ये जो सिलीगुड़ी दार्जिलिंग रेलवे लाइन है ये यूनेस्को से रिकॉग्नाइज्ड है, आपने याद रखना है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारा छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। अब देखो ये छत्रपति शिवाजी टर्मिनल आपको बॉम्बे में या मुंबई में मिलता है। ये जो छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है ये भी यूनेस्को से क्या है, रिकॉग्नाइज्ड है। और किस साल में रिकॉग्नाइज हुआ, 2004 में। देखो ये जो मैं बता रहा हूं ना एमसीक्यू के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस साल में ये रिकॉग्नाइज हुआ और कौन कौन सा रिकॉग्नाइज है। जैसे मैंने अभी बताया आपको दार्जिलिंग रेलवे लाइन रिकॉग्नाइज है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल रिकॉग्नाइज्ड है, आपने याद रखना है। और ये इमेज भी देख सकते हो यहाँ पे। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारा Nilgiri mountain railway. Nilgiri mountain railway ये भी यूनेस्को से रिकॉग्नाइज्ड है। और ये जो नीलगिरी माउंटेन रेलवे है ना, ये तमिलनाडु में है। तमिलनाडु की दो जगह को कनेक्ट करता है, एक तो मेटुपलायम और उतलामंड। मेटुपलायम और उतलामंड को कनेक्ट करता है आपका नीलगिरी माउंटेन रेलवे, और ये तमिलनाडु में है। ये भी यूनेस्को से रिकॉग्नाइज्ड है, लेकिन किस साल में, 2005, आपने याद रखना है। देखो हमने अभी तक क्या किया, दार्जिलिंग रेलवे लाइन देखी, दार्जिलिंग, और वो हमने देखा कब रिकॉग्नाइज हुई थी, 1999। और फिर हमने देखा छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, और ये हमने देखा कब रिकॉग्नाइज था, 2004। और अब हमने देखा नीलगिरी माउंटेन रेलवे जो कब रिकॉग्नाइज है, 2005, याद रखोगे। और लास्ट में एक और बचता है, और ये इमेज देख लो पहले यहाँ पे, ये नीलगिरी माउंटेन रेलवे लाइन है और रेल चल रही है ये यहाँ पे।
तो चलते हैं आगे। और लास्ट में जो रिकॉग्नाइज्ड है ना वो है हमारा कालका शिमला रेलवे। कालका शिमला रेलवे ये शिमला में जगह पड़ती है, कालका से शिमला ये ट्रेन चलती है और ये भी यूनेस्को से रिकॉग्नाइज्ड है। और किस साल में रिकॉग्नाइज्ड है? 2008। आपने याद रखना है, ये डेट्स को याद रखना, ये साल जो मैं बता रहा हूं कि कब रिकॉग्नाइज्ड है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से। दार्जिलिंग 1999, दूसरा हमने पढ़ा छत्रपति शिवाजी टर्मिनस 2004, फिर हमने पढ़ा नीलगिरी, नीलगिरी रेलवे लाइन, और वो हमने देखा क्या था 2005, और देन हमने पढ़ा कालका शिमला जो 2008 है, याद रख लेना। चलते हैं आगे। अब देखो रेलवे जोन्स, बहुत ही important point, railway zones and their headquarters. India में कुल मिला के 18 रेलवे जोन्स है, याद रख लेना। कितने रेलवे जोन्स है? 18, जिसमें 65 डिविजन्स है। अब डिविजन्स आपने याद नहीं रखने, लेकिन 18 जोन्स को याद रखना है। अब देखो 18 है, बड़ा नंबर है, लेकिन याद रखने का बड़ा ही आसान तरीका है। सबसे पहले मैं आपको चार जोन्स बताऊंगा, बिल्कुल हमने क्या करना है, टेंशन नहीं लेना, चार डायरेक्शंस याद रखने हैं। देखो ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, ये तो सबको पता होगा ना, ये जो डायरेक्शंस मैंने यहां पे बनाए, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, इन्हीं डायरेक्शन के बेसिस पे हम 18 के 18 जोन्स को याद करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको चार जोन्स को याद कराऊंगा, चार जोन्स को याद कराऊंगा। यहां पे देखो नॉर्थ में जो हेडक्वार्टर है, नॉर्थ में जो रेलवे जोन है वो कहां पे है? दिल्ली में। और ये इंडिया का मैप ले लो यहाँ पे, उसके हिसाब से, उसके डायरेक्शन के हिसाब से। देखो दिल्ली कहां होता है? नॉर्थ में है ना, तो यहां पे मैंने क्या दिया, दिल्ली क्या है? नॉर्दर्न रेलवे जोन। जो नॉर्थ में हमारी रेलवे जोन है वो क्या है? दिल्ली है, तो वही मैंने यहां पे बनाया दिल्ली। साउथ में हमारी रेलवे जोन कहां है? चेन्नई। और मुझे बताओ चेन्नई कहां है? साउथ में है ना, तो साउदर्न रेलवे जोन कौन सी है? चेन्नई। देखो डायरेक्शन पे याद कर लेंगे। Eastern railway zone, eastern railway zone कहां पे है? कोलकाता में। कोलकाता कहां है? ईस्ट में पड़ता है ना, लेकिन यहां पे याद रखना कोलकाता में तो ईस्टर्न जोन है, लेकिन कोलकाता में कहां? फेयरली पैलेस, फेयरली पैलेस, ये आपने याद रखना है, फेयरली पैलेस, ये याद रख लेना। देखो नॉर्थ में दिल्ली में रेलवे जोन है, साउथ में चेन्नई में, और ईस्ट में कोलकाता में, याद रख लेना फेयरली पैलेस। और बचा वेस्ट, तो वेस्ट में आपकी रेलवे जोन कहां पे है? मुंबई में। मुंबई में याद रखना, मुंबई में कहां? चर्च गेट, चर्च गेट। देखो चार जोन्स हो गए ना, याद हो गए यहाँ पे। 18 जोन याद करनी है, चार हमने याद कर ली। एक नॉर्थ में, नॉर्थ में कौन सी है? दिल्ली। साउथ में कौन सी है? चेन्नई। ईस्ट में कौन सी है? कोलकाता। और वेस्ट में कौन सा है? मुंबई, याद रख लेना। और अगर इंडिया का मैप भी देखोगे ना, ईस्ट में कोलकाता आता है, वेस्ट में मुंबई आता है, नॉर्थ में दिल्ली आता है, साउथ में चेन्नई आता है। चार याद हो गए, आगे याद कर लेते हैं।
अब आपकी जो पांचवी रेलवे जोन है वो है आपका प्रयागराज। अब देखो इसको याद करने के हिसाब से मैं करता हूं। देखो हमने डायरेक्शंस बनाए ना, सबसे पहले नॉर्थ में क्या था हमारा? दिल्ली था। साउथ में क्या था? चेन्नई। आपका ईस्ट में क्या था? कोलकाता। और वेस्ट में क्या था हमारा? मुंबई। और यहां पे कोलकाता क्या था? फेयरली पैलेस। और मुंबई क्या था? चर्च गेट। ये याद रख लेना। अब आगे के जोन्स याद करने ना, देखो इन डायरेक्शंस का सेंट्रल एरिया ले लो, ये सेंटर, नॉर्थ का सेंटर ले लेंगे, ये यहाँ पे साउथ इसका भी सेंटर ले लो, ये यहाँ पे ईस्ट इसका भी सेंटर ले लो, ये यहाँ पे वेस्ट इसका भी सेंटर ले लो। अब सेंट्रल पे, इन डायरेक्शन के सेंटर पे आपको जोन्स मिलेंगे। नॉर्थ सेंट्रल, ये वाला क्या हो गया? North central, north central, north central zone कहां पे है? प्रयागराज में। प्रयागराज, प्रयागराज जिसे आप क्या बोलते हो? इलाहाबाद बोलते हो। प्रयागराज में क्या है आपकी? North central zone, north central railway, याद रख लेना। तो यहां पे डायग्राम देखो, ऐसे याद हो जाएगा। इसी के साथ साउथ सेंट्रल रेलवे, साउथ की जो सेंट्रल रेलवे है यहां पे साउथ सेंट्रल, ये कहां पे है? सिकंदराबाद। क्या है? सिकंदर, सिकंदर आबाद, सिकंदराबाद आपका तेलंगाना में है, याद रख लोगे। अब इसी तरीके से पहले ईस्ट सेंट्रल, देखो यहां पे मैंने साउथ ईस्ट सेंट्रल भी लिखा है, लेकिन इसको मैं बाद में बताऊंगा, पहले ईस्ट सेंट्रल बता देता हूं। ईस्ट सेंट्रल ये हो गया यहां पे, ये कहां पे है? हाजीपुर। हाजीपुर आपका बिहार में। ईस्ट सेंट्रल क्या है? हाजीपुर। इसी तरीके से वेस्ट सेंट्रल है, वेस्ट सेंट्रल क्या है? जबलपुर। जबलपुर आपका एमपी में है, याद रख लेना ये चीजें। देखो नॉर्थ में दिल्ली, साउथ में चेन्नई, ईस्ट में कोलकाता, वेस्ट में मुंबई। अब सेंट्रल बता रहा हूं, नॉर्थ सेंट्रल क्या है? प्रयागराज। साउथ सेंट्रल क्या है? सिकंदराबाद तेलंगाना में। ईस्ट सेंट्रल क्या है? हाजीपुर बिहार में। और वेस्ट सेंट्रल क्या है? जबलपुर एमपी में। और यहां पे एक बचा जो साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे है, तो ये मैं ऐसे नहीं बना सकता, ये डायरेक्शन क्या होता है? साउथ ईस्ट होता है ना, तो साउथ ईस्ट सेंट्रल बोल रहा हूं ना, south east central, south east central क्या है? बिलासपुर। तो ये बिलासपुर छत्तीसगढ़ में आपका क्या है? South east central railway. I hope आपको ये डायग्राम भी समझ में आ रहा है और ये जो रेलवे जोन्स में यहां पे बता रहा हूं ये भी समझ में आ रहे हैं। हमने अभी तक नौ जोन्स को डिस्कस कर लिया। देखो फिर से यहां पे बता रहा हूं, नॉर्थ में दिल्ली, साउथ में चेन्नई, ईस्ट में बताओ कोलकाता, कौन सा? फेयरली पैलेस। और वेस्ट में बताओ जल्दी से, वेस्ट में क्या है? मुंबई। वेस्ट में क्या है? मुंबई, चर्च गेट। फिर मैंने सेंट्रल बताया, देखो यहाँ पे सेंट्रल बताया, यहाँ पे सेंट्रल बताया। नॉर्थ सेंट्रल में मैंने बताया प्रयागराज, साउथ सेंट्रल में मैंने बताया सिकंदराबाद तेलंगाना में, ईस्ट सेंट्रल में मैंने बताया हाजीपुर, वेस्ट सेंट्रल में मैंने बताया जबलपुर। जबलपुर कहाँ है? एमपी में। और लास्ट में मैंने यहाँ पे साउथ ईस्ट डायरेक्शन ड्रॉ किया और मैंने बताया इसका भी सेंट्रल है बिलासपुर। बिलासपुर जो कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। याद रखोगे, नौ हो गए हमारे नौ जोन्स। आगे बढ़ते हैं, नौ जोन्स डिस्कस कर लिए बहुत ही आसानी से। देखो अभी तक हमने ऐसे करके डायरेक्शन डिस्कस कर लिए और इनके सेंट्रल भी डिस्कस कर लिए, लेकिन अभी हम क्या डिस्कस करेंगे, अभी हम इन डायरेक्शंस के बीच में जो नॉर्थ है, जो साउथ है, जो ईस्ट है, जो वेस्ट है, इनके बीच में जो जगह है ना, अब वो डिस्कस करेंगे। जैसे ये, ये क्या है? नॉर्थ ईस्ट। जैसे ये, ये क्या है? साउथ वेस्ट। जैसे ये हमने बनाया था, ये क्या है? साउथ ईस्ट। और जैसे ये डायरेक्शन बचा और ये क्या है? नॉर्थ वेस्ट। अब ऐसे करके जोन्स को डिस्कस करेंगे। नौ जोन्स हमने डिस्कस कर लिए। अब देखो नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट, अब देखो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में आपकी जो रेलवे जोन है उसको बोलते हैं गोरखपुर। गोरखपुर कहाँ है? यूपी में। तो नॉर्थ ईस्ट में रेलवे जोन कौन सी है? गोरखपुर। देखो लास्ट में इसको रिवाइज कराऊंगा ना, एकदम से याद हो जाएंगे। और अगर कोई कंफ्यूजन हो रहा है ना, वीडियो को दोबारा देखना। नॉर्थ ईस्ट में क्या है? गोरखपुर। और नॉर्थ वेस्ट में आपका जयपुर। जयपुर आपका राजस्थान में आता है। नॉर्थ वेस्ट में क्या है? जयपुर। नॉर्थ ईस्ट में क्या है? गोरखपुर। याद रख लेना ऐसे ही जैसे मैं बना रहा हूं। और यहां पे नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर जो है ना, इसको अभी रहने दो, इसको मैं बाद में बताता हूं, अभी ये सुन लो। साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट ये देखो अभी जो मैंने पढ़ाया था वो साउथ सेंट्रल था बिलासपुर, ये साउथ ईस्ट है। साउथ ईस्ट भी क्या है? कोलकाता। फिर से देखो ईस्ट भी क्या था? कोलकाता था। साउथ ईस्ट भी कोलकाता है, लेकिन जो ईस्ट वाला कोलकाता था वो फेयरली पैलेस था। ये वाला जो है ये गार्डन रीच है। क्या है? गार्डन रीच। याद रख लेना, ये अलग अलग जगह है। साउथ ईस्ट भी कोलकाता में है लेकिन जगह दूसरी है गार्डन रीच। और साउथ वेस्ट में आपका कौन सा हेडक्वार्टर आता है? हुबली। हुबली कहां पे है? कर्नाटका में। हुबली कहां पे? कर्नाटका में। तो I hope आपको ये सारे रेलवे जोन समझ में आए। और बचा यहाँ पे north east frontier railway. North east frontier railway आपका कहाँ है? जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है ना इंडिया के, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, जैसे आसाम हो गया, जैसे मेघालय हो गया, तो जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है वहां पे आपकी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे आती है, जो गुवाहाटी आसाम में आती है। गुवाहाटी आसाम में मालेगांव में उसका क्या है, हेडक्वार्टर है। आई होप आपको ये चीजें समझ में आ गई। हमने पीछे नाउ डिस्कस किए, अब हमने और कितने डिस्कस कर लिए, एक दो तीन चार और पांच, और पांच डिस्कस कर लिए, नौ और पांच आपके हो गए फोर्टीन आपने डिस्कस कर लिए, बचे और चार, क्योंकि टोटल कितने हैं, एटीन है। टोटल कितने, एटीन। चलते हैं आगे, अब चार बचे ना हमारे पास, वो चार यहां पे, एक है आपका साउथ कोस्ट रेलवे। देखो अगर इंडिया का मैप बनाऊंगा ना तो ये साउथ कोस्ट है, और साउथ कोस्ट पे ही आपका क्या आता है, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश में ही क्या आता है, विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम में है आपका क्या, south coast, south coast railway. South coast railway कहां पे, विशाखापट्टनम में। और दूसरा क्या है, ईस्ट कोस्ट। देखो आंध्र प्रदेश से ऊपर जाओगे ना थोड़ा, उड़ीसा मिलेगा, उड़ीसा, उड़ीसा में ही आपका आता है ईस्ट कोस्ट। क्या आता है, ईस्ट कोस्ट। उड़ीसा में कहां पे, भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर, भुवनेश्वर कहां है जगह, उड़ीसा में। और सेंट्रल रेलवे, सेंट्रल रेलवे जो सेंटर में कोऑर्डिनेट करती है तो वो कहां आती है, मुंबई में। और जो एटीन्थ जोन है, एटीन्थ रेलवे हेडक्वार्टर है, वो है कोलकाता मेट्रो। कोलकाता में जो मेट्रो नेटवर्क है वो एटीन्थ आता है। तो आई होप आपको ये एटीन के एटीन समझ में आ गए। बड़े ही डायरेक्शन के हिसाब से मैंने समझाया है, और अगर नहीं समझ में आया ना, इसको रिपीट करके देखो, डेफिनेटली समझ में आएगा। एक बार अपने रफ पे बना के देखो, आपको याद हो जाएगा। और ये मैं डायग्राम लाया हूं ना, अब इधर आपको ये क्लियर हो जाएंगे। यहां पे 18 जोन्स तो नहीं है, लेकिन 17 जोन्स कंप्लीट बना के यहां पे, और मैं समझाता हूं यहां पे। देखो मैंने बोला था नॉर्थ में क्या है, दिल्ली, साउथ में क्या है, चेन्नई, ईस्ट में क्या है, कोलकाता, लेकिन कौन सा, फेयरली पैलेस, और वेस्ट में क्या है, मुंबई, लेकिन कौन सा, चर्च गेट। हो गया, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट हो गया। ये नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट हो गया। अब सेंट्रल देखो, सेंटर में मैंने बताया था नॉर्थ सेंट्रल, मैंने बताया था प्रयागराज, प्रयागराज को ही इलाहाबाद बोलते हैं, बात खत्म। South central, south central Secunderabad Telangana में बताया था मैंने। ईस्ट सेंट्रल, ईस्ट सेंट्रल मैंने बोला था हाजीपुर बिहार में। वेस्ट सेंट्रल, वेस्ट सेंट्रल मैंने बोला था जबलपुर एमपी में। और उसके बाद मैंने बोला था अलग अलग डायरेक्शंस और हैं, और मैंने बताया था ये देखो, ये हमारा क्या हो गया, नॉर्थ ईस्ट, ये हो गया आपका नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो ये मैंने बताया था नॉर्थ ईस्ट में आपका क्या आ जाता है, गोरखपुर, नॉर्थ वेस्ट में क्या आ जाता है, जयपुर। और मैंने बताया था यहाँ पे ये बिलासपुर क्या है, साउथ ईस्ट सेंट्रल है, मैंने समझाया था ये। और जो आपका साउथ ईस्ट है वो क्या है, कोलकाता है, लेकिन कोलकाता में कौन सा, गार्डन रीच।
देखो इसको दो बार देखोगे ना समझ में आ जाएगा, ठीक है। और आपका यहाँ पे साउथ वेस्ट में क्या आता है, हुबली कर्नाटका, और ये सारी हमने डिस्कस की और सेंटर में मुंबई को भी डिस्कस किया, ठीक है। और ये जो है ना, ये यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर है, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे, ये कहाँ पे है? मालीगांव गुवाहाटी, गुवाहाटी आसाम में, ये भी हमने डिस्कस किया। और हमने डिस्कस किया था ईस्ट कोस्ट कहाँ पे है, भुवनेश्वर। और हमने डिस्कस किया था मेट्रो रेलवे नेटवर्क जो है कोलकाता में, ये भी एक जोन है। और लास्ट में विशाखापट्टनम मैंने बोला था, जो यहाँ पे नहीं लिखा, विशाखापट्टनम मैंने जो साउथ कोस्ट बोला था, ये कुल मिला के 18 हो जाते थे। इस डायग्राम को देखोगे ना आपको ये 18 के 18 याद हो जाएंगे। बस बार बार इसको बनाओ, खुद से रिपीट करो, बनाओ इसको, याद होगा। देखो अभी पटवारी का एग्जाम हुआ है और उस पटवारी में पूछा था कि नॉर्थ ईस्ट रेलवे जोन कहां पड़ता है और आंसर क्या था, गोरखपुर। याद रख लेना, ये जोन्स पे क्वेश्चंस गलत होते हैं, मैं क्वेश्चन गलत करके आया हूं ये पीछे एग्जाम्स में, तो इसको अच्छे से समझ लेना, 18 के 18 याद कर लेना। I hope आपको समझ में आ गया। चलते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे रेलवेज में आपने याद रखना है कि रेलवे ट्रैक जो होता है ना, रेलवे ट्रैक विड्थ के हिसाब से, जो रेलवे ट्रैक की जो विड्थ होती है जिस पे ट्रेन चलती है, इस तरीके का ट्रैक बना होता है ना, तो रेलवे ट्रैक विड्थ के हिसाब से तीन तरह का होता है। एक होता है ब्रॉड गाज, मीटर गाज और नैरो गाज। सिंपल याद रखना है, विड्थ के बेस पे है, विड्थ, ठीक है, चौड़ाई के बेस पे। तो विड्थ के बेस पे ब्रॉड गाज जो होती है ना वो 1.67 मीटर होती है। मीटर गाज, मीटर नाम है तो एक मीटर की होती है। नैरो गाज आपका 0.76 मीटर या 0.61 हिली रीजन्स में ये आपका नैरो गाज की विड्थ होती है। अब याद कैसे रखोगे, देखो ब्रॉड गाज क्या है, 1.67 है ना, 1.67, इसका उल्टा कर दो 76, देखो 67 का उल्टा 76 आपको नैरो याद रह जाएगा। और मीटर तो सीधे 1 है ना, और 0.61 याद रख लो, ऐसे आपका ये पार्ट भी हो जाएगा। एमसीक्यू के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। और ये इमेज भी मैं लाया हूं, ये आपका ब्रॉड गाज है, ये आपका मीटर गाज है और ये आपका नैरो गाज है। चलते हैं आगे, और यहां पे यही लिखा है, जानिए एक मिनट में क्या ब्रॉड गाज, मीटर गाज और नैरो गाज। अब यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपने INDIAN RAILWAYS के पर्सपेक्टिव से याद रखनी है। सबसे पहला पॉइंट जो आप याद रखोगे, Vivek express. Vivek express, Vivek express आपका ये ट्रेन है जो आसाम से चलती है, डिब्रूगढ़ आसाम से कन्याकुमारी तक। कहां चलती है? आसाम से कन्याकुमारी तक। और ये एक ऐसी ट्रेन है जो सबसे लंबा सफर तय करती है इंडिया में और पूरे के पूरे सब कंटिनेंट, जो हमारा एंटायर सब कंटिनेंट है उसमें सबसे लंबा सफर आपका विवेक एक्सप्रेस क्या करता है, कवर करता है। कहां से कहां तक? डिब्रूगढ़ आसाम से कन्याकुमारी तक। और ये कितने किलोमीटर का सफर होता है? 4286 किलोमीटर। अगर आपको ये क्वेश्चन आए कि लॉन्गेस्ट जर्नी कौन सी ट्रेन कवर करती है, तो कौन सी ट्रेन है? विवेक एक्सप्रेस, याद रख लोगे। आगे आपने याद रखना है थिरुवनंतपुरम सेंट्रल सिलीचर एक्सप्रेस, ये एक और ट्रेन है जो थिरुवनंतपुरम से सिलीचर तक चलती है। और ये क्या है? ये longest running super fast train है। ये सबसे लंबा सफर तय करती है, लेकिन ट्रेन क्या है? सुपर फास्ट है। ये longest running super fast train है, मतलब इसका सफर लंबा है और ट्रेन भी क्या है? सुपर फास्ट। लेकिन लॉन्गेस्ट जर्नी कौन सी कवर करती है? विवेक एक्सप्रेस, याद रख लेना। चलते हैं आगे। और यहाँ पे ये मेट्टुपलायम ऊटी नीलगिरी पैसेंजर ट्रेन, देखो ये मैंने आपको अभी बताया, जो यूनेस्को मैंने डिस्कस किया था, और मैंने बताया था तमिलनाडु में क्या है, उटलमंड मेट्टुपलायम, ये वही है, वही ट्रेन है। बस आपने याद रखना ये सबसे स्लो ट्रेन है। इसकी स्पीड क्या होती है? 10 किलोमीटर पर आवर। तो रास्ता ऐसा है, स्पीड कम रखनी पड़ती है। तो आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई। चलते हैं आगे। अब लॉन्गेस्ट रेलवे टनल, देखो इंपॉर्टेंट है JKSSB के पर्सपेक्टिव से और आपके जम्मू कश्मीर के हिसाब से भी, क्योंकि लॉन्गेस्ट रेलवे टनल जो इंडिया में पर्टिकुलरली बात कर रहा हूं यहाँ पे, देखो ये जो बात हो रही है ना इंडिया के पर्सपेक्टिव से हो रही है। इंडिया में लॉन्गेस्ट रेलवे टनल कहां पे है? पीर पंजल में, पीर पंजल पहाड़ों में, मतलब कश्मीर वैली को बानीहाल से कनेक्ट करती है। इसको बोला भी जाता है पीर पंजल टनल, याद रख लेना। और कितनी लंबी है? 11.2 किलोमीटर, याद रख लेना, क्वेश्चन आ सकता है। लॉन्गेस्ट रेलवे टनल जो इंडिया में है वो पीर पंजल पहाड़ों के बीच कश्मीर वैली को बानीहाल से कनेक्ट करती है। कितने किलोमीटर है? 11.2 किलोमीटर, याद रख लोगे। चलते हैं आगे। और याद रखना ये एक पॉइंट है यहाँ पे, इंडिया की सबसे लंबी इलेक्ट्रिफाइड रेल टनल। देखो अभी जो टनल पड़ी ना, जो सबसे लंबी थी पीर पंजल वाली, वो इलेक्ट्रिफाइड नहीं है। अब ये इलेक्ट्रिफाइड टनल, देखो बड़ी सारी ट्रेन है ना इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, तो ये जो इलेक्ट्रिफाइड रेल टनल जो सबसे बड़ी है ये कहां मिलती है? चिरोपल्ली रोपुरा स्टेशन, दोनों के दोनों आंध्र प्रदेश में। कहां पे? आंध्र प्रदेश में। चिरोपल्ली से रोपुरा कितने किलोमीटर है? 6.6। सबसे बड़ी पीर पंजल है, ये इलेक्ट्रिफाइड है, याद रख लेना। चलते हैं आगे।
अब ये एक पॉइंट है यहाँ पे कि पहली जो इलेक्ट्रिक ट्रेन चली थी वो 1925 में चली थी, याद रख लेना इस चीज को। देखो एक हमने पढ़ा 1854, वो इलेक्ट्रिक नहीं थी, स्टीम इंजन था। ये पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन है, कब चल रही है? 1925। कहां से कहां चली थी? बॉम्बे विक्टोरिया टर्मिनस से कुर्ला हार्बर, ठीक है, बॉम्बे में ही चली थी, विक्टोरिया टर्मिनस से कुर्ला हार्बर, याद रख लेना। अब यहां पे national high speed rail corporation, देखो national high speed rail corporation एक कॉर्पोरेशन है जो हमारी इंडिया की कॉर्पोरेशन है, इसने जापान के साथ मिलके एक प्रोजेक्ट इन्होंने लॉन्च किया था बुलेट ट्रेन का, कि इंडिया में क्या लाएंगे, बुलेट ट्रेन, और इस पे बड़े टाइम से काम चल रहा है। इवन ये बोला गया था 2022 में कंप्लीट होने वाली है, फिर इसको एक्सटेंड किया गया और लेकिन ये बुलेट ट्रेन पे काम चल रहा है। और ये जो बुलेट ट्रेन है ये कहां से कहां चलेगी? मुंबई से अहमदाबाद चलेगी, मुंबई से अहमदाबाद चलेगी। प्रोजेक्ट किसका है? National high speed rail corporation और जापान का प्रोजेक्ट है, याद रख लेना। देखो TRANSPORT & COMMUNICATION बोरिंग हो सकता है, लेकिन ये एग्जाम में मार्क्स देगा, इस पे एमसीक्यूज आते हैं। चलते हैं आगे। अब देखो यहां पे आपका इंडिया का रेलवे ट्रांसपोर्ट जो मैक्सिमम चीजें थी ना हमने सब कवर कर लिया। अब जे एंड के में रेलवे ट्रांसपोर्ट में आपने क्या याद रखना है जे एंड के के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो यहां पे जो पहली railway line Jammu and Kashmir में बनी वो जम्मू सियालकोट लाइन थी, क्योंकि पार्टीशन से पहले इंडिया पाकिस्तान एक था, तो जो सबसे पहली रेलवे लाइन बनी थी वो जम्मू से सियालकोट जाती थी, ठीक है। और ये कितने किलोमीटर थी? 43 किलोमीटर की लाइन थी और ब्रॉड गाज थी। और ये मैंने आपको समझा दिया ब्रॉड गाज नैरो गाज क्या होता है। और ये जो रेलवे लाइन है ना जो जम्मू से सियालकोट जाती थी, जम्मू से सियालकोट, सियालकोट प्रेजेंटली पाकिस्तान में है, ये 43 किलोमीटर की लाइन थी और ये 1890 में बनाई गई थी। ये क्वेश्चन आता है कब बनाई गई थी, 1890 इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना 1890। और किसके टाइम पे? महाराजा प्रताप सिंह के टाइम पे। महाराजा प्रताप सिंह जो डोगरा किंग थे उनके रूल में ये रेलवे लाइन बनाई गई। तो ये भी बोला जाता है कि कश्मीर में रेलवे लाइन किसने लाई, तो महाराजा प्रताप सिंह जी ने लाई, याद रख लेना। चलते हैं आगे। अब देखो 1902 में महाराजा क्या बोलते हैं, प्रताप सिंह ही महाराजा थे, तो बोलते हैं कि हम ना क्या करते हैं, जम्मू से श्रीनगर रेलवे लाइन बनाते हैं। और कहां से बनाते हैं? मुगल रोड से। और आप जम्मू कश्मीर के हो तो आपको मुगल रोड तो पता होगा, लेकिन मुगल रोड वहां पे मौसम ऐसा रहता है ना, आपको पता है बड़े मैक्सिमम मंथ्स तो वो बंद ही रहता है। तो ये जो प्रोजेक्ट है ना इसको बनाया नहीं गया। क्यों? क्योंकि मुश्किल था, वेदर ऐसा था, तो इस प्रोजेक्ट को इनिशिएट नहीं किया गया। और पार्टीशन के बाद अब पहली लाइन क्या थी, जम्मू से सियालकोट जाते थे, तो जब पार्टीशन हुआ सियालकोट पाकिस्तान के अंडर आ गया, तो फिर क्या किया गया, पठानकोट से जम्मू लाइन बनाई गई। पठानकोट जो पंजाब में आता है ना, उधर से जम्मू लाइन बनाई गई और ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया 1965 में और ये ओपन की गई 1971 में। 1971 में जो आपकी ट्रेन आती है ना पठानकोट से जम्मू, ये कब कंप्लीट हुई है? 1971 में। प्रोजेक्ट स्टार्ट कब किया गया था? 1965 में। याद रख लेना डेट्स। यार मैं आपको पढ़ाते पढ़ाते थक गया, लेकिन मैं चाहता हूं ना रेलवे हम खत्म कर दें। अब इसको ऐसे रखने का कोई फायदा है नहीं, इसको कंप्लीट ही करते हैं। मुझे पता है लेक्चर बड़ा हो गया, लेकिन चलो खत्म कर लेते हैं ना इस चीज को। अब क्या रखना है यहाँ पे, तो मैं बताता हूं यहाँ पे foundation for construction of railway line from Jammu Tawi to Udhampur. देखो एक मैंने बताया था पठानकोट से जम्मू, वो हमने देख लिया कब कंप्लीट हुई। अब है जम्मू से उधमपुर रेलवे लाइन बनानी है, जम्मू से आगे उधमपुर, क्योंकि आगे कश्मीर को कनेक्ट करना है ना, और आज वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो रहा है। तो पहले जम्मू से उधमपुर कनेक्ट करना था और ये फिर स्टार्ट किया गया कब, 1983 में, और ये कंप्लीट होता है 2005 में। 2005 में जम्मू से उधमपुर कनेक्टिविटी हो जाती है। और ये किस प्रोजेक्ट के अंडर किया गया? ये Jammu Udhampur Katra Qazigund Baramulla rail link project, नाम याद रख लेना जो यहां पे लिखा है, Jammu Udhampur Katra Qazigund Baramulla rail link project. इस प्रोजेक्ट के तहत आपका जम्मू और उधमपुर की लाइन कंप्लीट की गई कब? 2005 में। और मैं बताऊं ये प्रोजेक्ट इतना ही नहीं है, ये 345 किलोमीटर का प्रोजेक्ट है, 345 किलोमीटर का प्रोजेक्ट है और प्रोजेक्ट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस है। 2002 में इसको project of national importance declare कर दिया गया। और ये क्या है, ये Jammu Udhampur Katra Qazigund Baramulla rail link project है क्या? ये ये है कि आपको रेलवे लाइन बनानी है कहां से कहां तक, जम्मू से बारामूला तक पूरा, मतलब जम्मू और कश्मीर पूरा कवर करना है। और इसमें हमने देखा, इसमें जम्मू और उधमपुर कब 2005 में ही कनेक्ट कर लिया गया। आगे चलते हैं। अब देखो इस प्रोजेक्ट के चार सेक्शन है, कितने? चार, चार सेक्शन है, लेकिन हम स्टार्ट करते हैं जीरो से, zero one two and three. इस प्रोजेक्ट का सेक्शन जीरो जो है ना वो 53 किलोमीटर जो जम्मू से उधमपुर बनाया गया, कब कंप्लीट हुआ? 2005 में। इस प्रोजेक्ट का सेक्शन 1 25 किलोमीटर जो उधमपुर से कटरा बनाया गया, ये कंप्लीट हुआ था 2014 में। और सेक्शन 2 है इसका 111 किलोमीटर कटरा से बानीहाल जो अभी भी चल रहा है और ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है 2024 में, क्योंकि इसी में आपका चनाब ब्रिज भी आता है।
और सेक्शन थ्री है हमारा 135 किलोमीटर जो बानीहाल से बारामूला, ये 2013 में कंप्लीट हुआ था। और मैं ये बताऊं, ये क्वेश्चन पटवारी के एग्जाम में आया था कि बानीहाल से बारामूला जो रेलवे लाइन बनी ये कब कंप्लीट हुई, और वहां पे खाली ईयर नहीं था, मंथ भी था, तो जून 2013 में ये कंप्लीट हुई। याद रख लेना इस चीज को। चलते हैं आगे। अब देखो कश्मीर और जम्मू के हिसाब से आपने याद रखना है कि जम्मू तवी रेलवे स्टेशन जो है ये सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है जे एंड के में, जे एंड के में, इंडिया में नहीं, याद रख लेना जे एंड के में। इंडिया में मैं अगर आपको बताऊं जो इंडिया का सबसे लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन है वो है आपका <coughs> हावड़ा, हावड़ा, हावड़ा आपका वेस्ट बंगाल में है। और जो लॉन्गेस्ट है ना, जो लॉन्गेस्ट है वो हुबली कर्नाटका है, हुबली कर्नाटका। याद रख लेना इन चीजों को, ये जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। इंडिया के हिसाब से लार्जेस्ट क्या है हावड़ा, लॉन्गेस्ट क्या है हुबली। और जम्मू कश्मीर के हिसाब से लार्जेस्ट कौन सा है जम्मू तवी। और बानीहाल काजीगुंड रेल टनल ये तो मैंने बता ही दिया, ये तो इंडिया की लॉन्गेस्ट रेल टनल है 11.215 किलोमीटर, लेकिन एशिया की क्या है फोर्थ लार्जेस्ट। और मैं आपको बताऊं एशिया की लार्जेस्ट टनल जो है ना उसको बोलते हैं सीकान, सीकान टनल, ये एशिया की लार्जेस्ट टनल है, ये भी याद रख लेना। चलते हैं आगे। अब देखो ये यहाँ पे चिनाब ब्रिज है जो अभी कंप्लीट किया गया है, और ये हाईएस्ट रेल ब्रिज है, 1.3 किलोमीटर लॉन्ग है और इसकी हाइट 359 है, ये आईफल टावर से भी ऊंचा है। और ये आपने याद रखने हैं सारे पॉइंट्स। और यहाँ पे हमने कश्मीर के हिसाब से भी पॉइंट्स को कंप्लीट कर लिया। और याद रखना फादर ऑफ INDIAN RAILWAYS मैंने डलहौजी बताया आपको, लेकिन फादर ऑफ रेलवे अगर कोई पूछे कि रेलवे का फादर कौन है तो वो स्टेफनसन है। वो कौन सा है? वो कौन है? स्टेफनसन। याद रख लेना इस चीज को, ये भी याद रख लेना। और मुझे लगता है एक चीज शायद रह गई हमें पढ़ाना जी, यहां पे Indian railway production units, Indian railway production units में मिस कर गया। देखो मैंने आपको INDIAN RAILWAYS के बारे में सब कुछ बता दिया, जम्मू कश्मीर के हिसाब से भी जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं सब बता दी, बस इंडियन रेलवे प्रोडक्शन यूनिट्स रह गया। ये क्या है? ये एक ऐसे यूनिट्स है जो अलग-अलग जगह पे सेटअप किए गए हैं, जहां पे रेलवे कोचेज या रेलवे कैरेज सब कुछ यहाँ पे ही बनाया जाता है। ये सारे प्रोडक्शन यूनिट्स है, यहाँ पे ही आपकी रेल बनती है शॉर्ट में। और इसमें हमारा सबसे पुराना है Chittaranjan locomotive work. Chittaranjan locomotive work 1950 में बना और ये वेस्ट बंगाल में है, रेलवे प्रोडक्शन यूनिट है। इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री 1955 चेन्नई में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क 1961 वाराणसी में है। डीजल मॉडर्नाइजेशन वर्क 1981 पंजाब में है। व्हील एंड एक्सल प्लांट 1984 बेंगलुरु में है। रेल कोच फैक्ट्री Rail coach factory 1986 Kapurthala Punjab में है। मॉडर्न कोच फैक्ट्री 2012 रायबरेली यूपी में है। अब इसको एक दो बार देखोगे ना, याद हो जाएगा, ठीक है। इन कोच फैक्ट्रीज को आपने याद रखना है, इन रेलवे फैक्ट्रीज को याद रखना है। तो आई होप यहां पे मैं लास्ट पेज पे चलता हूं, तो आई होप यहां पे आपको जो रेलवेज है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन पार्ट में पूरा क्लियर हो गया। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट पार्ट के साथ, और रोडवेज को देखेंगे, इंडियन रोडवेज को देखेंगे, और जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर के हिसाब से इंपॉर्टेंट है वो भी देखेंगे। और आई होप आपको चीजें समझ में आ गई। लेक्चर में कोई भी कंफ्यूजन रहता है दोबारा देखो इसको, कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। और अगर तब भी प्रॉब्लम रहती है कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं आंसर करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।